फिरोजबाद थाना नागला खंगर के अंतरगत ग्राम कोठरा में दो पक्षों में जमकर लाठी डंडे चले बताने कुछ दिन पूर्व बच्चों को लेकर एक मामली विवाद चुड़ गया था उसको लेकर ये मामला एक विकराल रूप में परिवर्तित हो गया जब इश्वर दयाल बाजार से दूद का हिसाब करा कर घर वापस आ रहा था तब ही रास्ते में ओमकार, लामचंद, रिंकू, रूप सिंग, राकेश, उक्त पांच लोगों ने इश्वर दयाल को रोक लिया वेगा साथ ही उसकी पाइक तोड़ दी और उसके साथ मारपीट कर दी, साथ ही टुकडों में तबदील करने जैसी धमकी भी देने लगे जब ये मामला इश्वर दयाल ने अपने घर में बताया तब घरवाले उक्त लोगों से बातचीत करने के लिए पहुँचे लेकिन दबंगों ने घरवालों के साथ भी मारपीट करना शुरू कर दिया उक्त पांच नामजदों की अनावा इस लड़ाई में मुनीम, श्याम, बाबू, मुरली, छोडे लाल, सर्विस, अमरदी पेवं महिलाएं सामिलित थी जिसके हाथ में जो लगा उसे लेकर मारपीट करने के लिए उतर गया गी किसी के हाथ में लाठी ड़ले तो किसी के हाथ में कुलहाडी देखने कुली देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर